शहर कोलकाता के Sealdah स्थित ESI Hospital में लगी भीषण आग। मिली सूत्रों से खबर के मुताबिक बताया यह जा रहा है कि यह आग शुक्रवार की सुबह सवेरे लगी है। शुक्रवार के भोर में जब स्थानीय लोगों ने आग देखा तो स्थानीय लोगों में हलचल सी मच गई। स्थानीय लोगों का कहना यह भी है कि आग हॉस्पिटल के एक फ्लोर में लगी थी। मौके वारदात पे पहुंची दमकल की दस गाड़ियां। आग किन कारणों से लगी इसका अभी तक कोई पता नहीं चल पाया। दमकल की दस गाड़ियां और स्थानीय लोगों की मेहनत से आग पे काफ़ी देर तक मेहनत करने के बाद काबू पाया जा सका है। इस मामले में तुरंत ही स्थानीय लोग और हॉस्पिटल प्रशासन ने 80 से ज़ायद मरीजों को अस्पताल के अंदर से निकाला। बताया यह भी जा रहा है कि दो मरीजों की हालत गंभीर होने के कारण उन्हें मानिकतल्ला अस्पताल भेज दिया गया, जहां वो भर्ती हुए हैं। इसके बाद 80 लोगों को हॉस्पिटल के बाहर ही रखा गया। इस मामले को लेकर काफ़ी चिंतित नजर आ रहे हैं। मौके वारदात पे कई मरीजों के परिजन भी पहुंचे। बताया जा रहा है कि इस मामले में एक शख्स की मौत भी हुई है। धुआं से दम घुटने की वजह से एक शख्स की मौत, मृतक का नाम उत्तम वर्धन बताया जा रहा है। इस मामले को लेकर स्थानीय लोगों में काफ़ी खौफ सा है। मौके वारदात पे दमकल की गाड़ियां पहुंची। दमकल की गाड़ियों ने काफ़ी मेहनत करने के बाद आग पे काबू पाया। अभी भी इन कारणों का पता नहीं चल पाया है कि आग क्यों लगी थी और कैसे लगी थी, इसका पता लगाया जा रहा है। मगर इस मामले में माली नुकसान कुछ ज़्यादा नहीं बताया जा रहा है। बताया ये जा रहा है कि हॉस्पिटल के एक ही हिस्से में आग लगी थी, जहां पे कुछ तबाह हुआ है, मगर हॉस्पिटल से मरीजों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया था। दो मरीजों की हालत काफ़ी ख़राब थी, जिसके वजह से उन्हें दूसरे अस्पताल में भेज दिया।
আমাদের চ্যানেল সাবস্ক্রাইব করুন।